अब हम टॉपिक पढ़ेंगे डाइजेशन एट माउथ। जो हमारा माउथ है इसके अंदर हम पहले तो एक बार मैकेनिकल ब्रेकडाउन पढ़ेंगे। माउथ के अंदर मैकेनिकल ब्रेकडाउन के लिए प्रेजेंट होते हैं टीथ और टंग। ठीक है, हमारे अंदर जो टीथ हैं वो थीकोडेंट नेचर में है, क्योंकि each teeth is embedded in socket of jaw. जैसे हमारी जा की दो सॉकेट होती हैं, हमारी जाड़ों की दो सॉकेट होती हैं, उनके अंदर हर एक टीथ अब अपने प्लेस पे क्या है, एम्बेडेड है। तो इस तरह की अरेंजमेंट को क्या बोलते हैं, थीकोडेंट बोलते हैं। तो हम कैसे ऑर्गेनिज्म हैं, हम थीकोडेंट हैं। फिर हमारे अंदर देखिए थीकोडेंट अलग किस प्रकार से, जैसे हम भैंसे वगैरह में देखते हैं कि ऊपर वाले दांत प्रेजेंट नहीं होते, कि हर एक जो टीथ है वो एक जा के अंदर एम्बेडेड नहीं होता, तो इसलिए हमारी जो टीथ की अरेंजमेंट है उन, उन अदर मैमल से अलग है। तो हमारी जो अरेंजमेंट होती है they are that is called thecodont. और हमारे अंदर एक बार तो प्राइमरी डेनिटेशन आती है, एक बार दूध के दांत आते हैं, फिर उसके बाद सेकेंडरी या परमानेंट डेनिटेशन आती है। तो हमारे अंदर एक बार प्राइमरी डेनिटेशन और एक बार सेकेंडरी डेनिटेशन होने के कारण हम, हमें डी फोडेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं हमें? डी, डी फायोडोंट बोलते हैं, क्योंकि हमारे अंदर डबल डेनिटेशन होती है। इसी के साथ एक अडल्ट ह्यूमन के अंदर 32 टीथ होते हैं with a formula of 2123 oblique 2123। तो इस फॉर्मूले में जो हमारे दो जो रिप्रेजेंट होता है इसे इंसीजर बोलते हैं और इसको कैनी बोलते हैं। ये प्रीमोलर होगा और जो लास्ट में क्या रहेंगे, मोलर रहेंगे। तो ये 8 और ये 8 मिलके 16 और 16 टू ज़ा 32, कुछ इस प्रकार से अरेंजमेंट रहेगी इन टीथ की। जैसे मान लीजिए ये मेरी अपर जा है, तो इसके अंदर ये हाफ हाफ कंपार्टमेंट बना लेते हैं। तो ऊपर वाले जो दांत रहेंगे दे आर कॉल्ड इंसीजर दो, फिर एक छोटे वाला दांत रहेगा that is called canine 1, फिर हमारी छोटे वाली जाड़ रहेंगी, they are called premolar two और थ्री यहाँ पे रहेंगी बड़े वाली जाड़, that is called molars. इसी प्रकार से आठ यहाँ पे होंगे और जो लोअर सॉकेट होगी उसके अंदर भी एट और एट सिक्सटीन। तो ये हमारा हो गया डेंटल फार्मूला। तो इस फार्मूले को बोलते हैं डेंटल फार्मूला। तो हमारे टीथ यहाँ पर चीविंग का काम करेंगे। अगर हम एक छोटे बच्चे के अंदर बेबी की बात करें तो उस बेबी के अंदर क्या हो सकते हैं, ट्वेंटी टीथ हो सकते हैं with a formula of two one zero two. तो उसके अंदर ये रहेंगे इंसीजर वन कैनी, इसके अंदर प्रीमोलर नहीं होंगे। तो हमारा एक क्वेश्चन बन सकता है कि बेबी के अंदर कौन से दांत नहीं होते, तो हमारा आंसर रहेगा प्रीमोलर, और इसके अंदर मोलर दो ही होते हैं। तो बेबी का डेंटल फार्मूला रहेगा twenty with two one zero two, baby के अंदर प्रीमोलर नहीं रहेंगे। फिर हमारी टंग की बात करेंगे। टंग जो है हमारे इसोफेगस से जुड़ी होती है with the help of frenulum. Frenulum एक एपिथेलियम टिश्यू है और उसकी हेल्प से ये जो टंग है वो हमारे माउथ पार्ट में जुड़ी होती है। टंग क्या काम करती है? टंग मिक्सिंग का काम करती है। Mixing of food with saliva, mixing of food with saliva. जो हमारे माउथ में सलाइवा होगा उसके साथ फूड को मिक्स करने का काम करती है। फिर जो हमारी टंग है इसके सरफेस पे पेपिलाई, इसके सरफेस पे एक टिश्यू होता है दैट इज कॉल्ड पेपिलाई, और इस पेपिलाई पे होते हैं टेस्ट बड। सभी पे नहीं, कुछ पेपिलाई पे होते हैं ये टेस्ट बड, और जो टेस्ट बताने का काम करते हैं। तो ये थे हमारे डाइजेशन ऑफ माउथ से ओनली सिर्फ मैकेनिकल ब्रेकडाउन। अब हम यहाँ पे बात करेंगे एंजाइमेटिक ब्रेकडाउन की, कि हमारे माउथ पार्ट में एंजाइमेटिक ब्रेकडाउन किस प्रकार से होगा। जो हमारा माउथ पार्ट्स होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स का डाइजेशन होता है, ठीक है। तो माउथ में जो कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट होंगे स्टार्च, और हमने जैसे डिस्कस किया कि माउथ पार्ट्स के अंदर three pair of salivary gland है, पैरोटिड, सबलिंगुअल और सबमैक्सिलरी। ये तीनों ग्लैंड मिलके एंजाइम रिलीज करेंगी जिसका नाम रहेगा सलिवरी अमाइलेज। ठीक है, सलिवरी अमाइलेज का सेकंड नेम होता है टाइलिन। ठीक है, और आपसे ये भी पूछ सकता है कि इसकी पीएच कितनी रहती है, तो इसकी पीएच रहती है 6.8। और जो ये सलिवरी अमाइलेज रहेगा ये फूड के अंदर जितने भी कार्बोहाइड्रेट जैसे स्टार्च होंगे, तो स्टार्च पे अगर सलिवरी अमाइलेज ऐड कर दिया जाए तो स्टार्च जो है कन्वर्ट हो जाएगा माल्टोज के अंदर। और माल्टोज यहाँ पे क्या है, एक डाइसैकेराइड है, और स्टार्च क्या होता है, पॉलीसैकेराइड है। तो इसका मतलब जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ फूड थी वो किस में कन्वर्ट हो रही है, सिंपलर फॉर्म ऑफ फूड में कन्वर्ट हो रही है। या आपसे पूछेगा कि, अ, माउथ में किसका डाइजेशन होता है, तो माउथ में कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होता है और स्टार्च जो है वो माल्टोज के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। इसके लिए हम एक एक्टिविटी देख सकते हैं, action of salivary amylase on the starch. ये हमारे लैब मैनुअल में भी है, ये बड़ा सिंपल है। इसके लिए क्या करते हैं, 1% स्टार्च सॉल्यूशन तैयार करते हैं। हमारी लेबोरेटरी से स्टार्च लेंगे, 1 ग्राम स्टार्च लेंगे और उस 1 ग्राम स्टार्च को 100 एम एल वाटर के अंदर घोलेंगे तो हमारे पास तैयार हो जाएगा 1% स्टार्च सॉल्यूशन। फिर इन 1% स्टार्च सॉल्यूशन को हम क्या करते हैं, दो टेस्ट ट्यूब के अंदर लेते हैं, one is A and second is B. ठीक है, फिर क्या करेंगे हम, वन मतलब टू ड्रॉप या टू एम एल सलाइवा क्या करेंगे, बी वाली टेस्ट ट्यूब के अंदर ऐड कर देंगे, ए वाली के अंदर ऐड नहीं करेंगे। फिर हमें पता है कि हम स्टार्च की जो प्रेजेंस है वो चेक करते हैं बाय एडिंग आयोडीन सॉल्यूशन। तो अब क्या करेंगे, इन दोनों के अंदर आयोडीन का सॉल्यूशन डाल देंगे। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे देखेंगे क्योंकि इसके अंदर तो सिर्फ स्टार्च है, इसके अंदर क्या ऐड कर दिया है, सलिवरी अमाइलेज, क्या ऐड कर दिया है, सलाइवरी अमाइलेज ऐड कर दिया है। फिर हम यहाँ देखेंगे कि यहाँ जो कलर आया है आयोडीन डालने से वो आया है ब्लू ब्लैक, और यहाँ कोई कलर चेंज नहीं हुआ। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पे कोई चेंज नहीं आया, तो इसका मतलब यहाँ पे जो स्टार्च था वो सलिवरी अमाइलेज ने क्या कर दिया, डाइजेस्ट कर दिया, जिसके कारण यहाँ स्टार्च नहीं होगा और आयोडीन इस स्टार्च का कलर चेंज नहीं कर पाएगा। तो इस प्रकार से जो सलिवरी अमाइलेज होता है वो क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करता है complex form to simpler form. इसे आप नोट कर लीजिए। Digestion at stomach, stomach में डाइजेशन किस प्रकार से होगी?
that is oesophagus. फिर जो हमारा स्टमक है उसके अंदर बेसिकली दो मेन पार्ट हैं। First part is pyloric and second part is fundus. जो ये पाइलोरिक रीजन है इसके अंदर क्या रहेगी, गैस फील्ड रहेगी, और फंडस के अंदर जो हमारा फूड आया है वो यहाँ पर प्रेजेंट होगा। फिर माउथ क्या करता है, फूड को चीव करके भेजता है, चबा चबा कर भेजता है। फिर जो ये फूड है फेरिंग्स से इंटर, फेरिंग्स से इसोफेगस में इंटर हो जाता है। तो अब जो चबाया हुआ जो फूड है, चीव करा हुआ फूड है, उसको बोलते हैं chyme, that is called chyme. और ये काइम इस तरह की सर्कुलर फॉर्म ले लेता है, तो इसको यहाँ पर बोलस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बोलस। बोल, बोल रूप में हो जाता है तो इसको बोलते हैं बोलस। तो बोलस के रूप में यहाँ पर फंडस रीजन में ये फूड जो है स्टोर रहता है। और हमारे स्टमक के अंदर जो फूड है वो थ्री टू फोर आवर्स तक स्टोर रहता है। वो डिपेंड करता है कि हमने फूड कैसा खाया है। अगर फूड में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा थे तो हो सकता है वो थ्री आवर में डाइजेस्ट हो जाए, और ऐसे ही थ्री एंड हाफ आवर में प्रोटीन डाइजेस्ट हो जाता है, और फैट को डाइजेस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। It take four to five hour. तो फूड के, अ, स्टमक के अंदर जो फूड रहने वाला पोर्शन है वो इन चीज़ों पे डिपेंड करेगा कि कितनी देर तक रहेगा, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं कि कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा खाने चाहिए, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है ईजिली डाइजेस्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर फूड यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा इस फंडस रीजन में। फिर यहाँ पर एक स्फिंक्टर होता है। स्फिंक्टर पता है, जैसे स्फिंक्टर क्या करते हैं, काटने का काम करते हैं, फूड को ब्रेक डाउन करने का काम करते हैं। जैसे ही जो हमारा स्टमक है वो ओपन होगा ड्यूोडेनम के अंदर, तो यहाँ पर एक स्फिंक्टर होगा, that is called sphincter of Oddi. यहाँ पर जो स्फिंक्टर होगा दैट उसको क्या बोलेंगे, स्फिंक्टर ऑफ ओडी बोलेंगे। ये आपने इंपॉर्टेंटली नोट करना है, क्योंकि जो स्फिंक्टर ऑफ ओडी है, ये जो फूड है ये फर्दर आगे मूव करेगा और फर्दर मूव करके स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। तो फर्दर इसका क्या होगा, मैकेनिकल ब्रेकडाउन होगा, और इसकी एंट्री को कौन गार्ड करता है, स्फिंक्टर ऑफ ओडी। क्वेश्चन आ जाएगा आपके पास कि <clears throat> कौन स्टमक से लार्ज इंटेस्टाइन में गार्ड करने का काम करता है, तो कौन गार्ड करता है इसकी एंट्री को, स्फिंक्टर ऑफ ओडी।
फिर हम देखेंगे डाइजेशन। ये तो हमने देख लिया कि इसके पार्ट्स क्या हैं, फिर अब हम देखेंगे डाइजेशन किस प्रकार से होगी स्टमक के अंदर। स्टमक की जो वाल है उसके अंदर प्रेजेंट होती है गास्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है। ये जो गास्ट्रिक ग्लैंड है ये रिलीज करती हैं गास्ट्रिक जूस, और इस गास्ट्रिक जूस के अंदर प्रेजेंट होता है H C L, enzyme pepsinogen और म्यूकस। पेप्सिनोजिन का मतलब है अभी ये इनएक्टिव फॉर्म में है, ठीक है। अब बात करेंगे H C L. H C L का रोल क्या है? एच सी एल क्या करता है? फूड को एसिडिक बनाता है, ठीक है। अब फूड एसिडिक होने के कारण क्या है, जो पेप्सिनोजिन है वो हो जाएगा एक्टिव, और एक्टिव पेप्सिनोजिन को लिखते हैं पेप्सिन से। और ये जो पेप्सिन है ये हमारे फूड के अंदर प्रोटीन है उसका ब्रेकडाउन करता है, उसका डाइजेशन करता है। तो हमारे फूड के अंदर जो प्रोटीन है वो इस प्रकार से डाईपेप्टाइड्स या ट्राईपेप्टाइड्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा by the action of pepsin. तो एसिड का रोल क्या है? इस पेप्सिन को एक्टिव करना। फिर इसी के साथ म्यूकस इसके कंपैरिजन में काम करता है कि म्यूकस एच सी एल के एच सी एल के सिक्रेशन को कम से कम करता है, क्योंकि एच सी एल अगर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो ये एच सी एल जो स्टमक की वाल है इसको ब्रेक करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। इससे रिलेटेड एक डिजीज भी है जिसको बोलते हैं अल्सर। पेप्टिक अल्सर में क्या होता है, जब एच सी एल ज़्यादा रिलीज हो जाए तो ये हमारे स्टमक की वाल को नुकसान पहुंचाता है, इसमें लाइसिस क्रिएट कर देता है। लाइसिस का मतलब है परफोरेशन, यहाँ पे परफोरेशन पैदा करेगा जिसके कारण हमें काफ़ी ज़्यादा हार्म होता है। तो जो पेप्सिन है यहाँ पर प्रोटीन का डाइजेशन करता है और एच सी एल इसके कंपैरिजन में काम करता है। फिर यहाँ से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि भाई यहाँ पे जो अब एसिडिक होने के कारण यहाँ पे जब एच सी एल ज़्यादा हो जाएगा तो ये फूड एसिडिक हो जाएगा और एसिडिक पेप्सिन को ब्रेक करेगा। अब जो एसिडिक फूड हो सकता है वो ड्योडेनम में इंटर करे, ठीक है। जब ये फूड ड्योडेनम में इंटर करता है तो यहाँ पर पैनक्रियाज भी प्रेजेंट होती है। पैनक्रियाज से एक एंजाइम निकलता है जिसका नाम है ट्रिप्सिनोजिन या जिसका नाम है ट्रिप्सिन, ठीक है। तो ये ट्रिप्सिन क्या करेगा, ये ट्रिप्सिन स्मॉल इंटेस्टाइन की वाल को प्रोटेक्ट करेगा एसिड से। तो आपने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करना है कि क्वेश्चन आ जाए कि यहाँ पर तो म्यूकस काम कर रही है कि म्यूकस वाल्स को बचा रही है, अब हो सकता है जो एसिड है, एसिडिक फूड है, वो आगे बढ़े और स्मॉल इंटेस्टाइन को नुकसान पहुंचाए। तो इस नुकसान से कौन बचाता है? ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन कहाँ से आता है? पैनक्रियाज एंजाइम से। तो क्वेश्चन आपने नोट करना है कि ट्रिप्सिन जो है wall of the small intestine को बचाता है फ्रॉम एच से। तो इसको आप नोट कर लीजिए। अब हमारा टॉपिक है डाइजेशन एट हेपेटोपैनक्रिएटिक डक्ट। देखिए हेपेटोपैनक्रिएटिक डक्ट क्या है, हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो ड्योडेनम का पार्ट है, लीवर से भी बाइल जूस रिसीव कर रहा है, फिर यहाँ पैनक्रियाज से भी बाइल जूस रिसीव कर रहा है और स्टमक से भी। तो यहाँ पर एक डक्ट क्रिएट होता है ड्योडेनम पे और इस डक्ट का नाम है हिपैटोपैनक्रिएटिक डक्ट। हिपैटो का मतलब होता है क्योंकि liver is made up of hepatic cell, तो लीवर से हिपैटो वर्ड आया और पैनक्रियाज, पैनक्रियाटिक से पैनक्रियाटिक जो है पैनक्रियाज से आया। तो यहाँ पर लीवर का और पैनक्रियाज का ड्योडेनम पे एक डक्ट बनता है, उसको बोलते हैं हिपैटोपैनक्रिएटिक डक्ट। तो अब हम बात करते हैं कि लीवर का डाइजेशन में क्या रोल है। हमें पता है कि लीवर जो है वो रिलीज करता है बाइल जूस और बाइल जूस स्टोर होता है गॉल ब्लैडर के अंदर। इस बाइल जूस के अंदर दो पिगमेंट्स होते हैं। First pigment is called bilirubin and the second pigment is called biliverdin. ये पिगमेंट दोनों के दोनों मिलके हमारे बाइल जूस को येलो कलर देते हैं। फिर हमारे पास क्वेश्चन आता है कि बाइल जूस के अंदर कोई भी एंजाइम नहीं होता और फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है डाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका आंसर रहेगा कि बाइल जूस के अंदर कोई भी एंजाइम नहीं होता, पर जो बाइल जूस है वो बिग ड्रॉपलेट ऑफ फैट को स्मॉल ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट करेगा। ऐसा होना क्यों ज़रूरी है? अगर मान लीजिए मेरे पास ये फैट की बड़ी ड्रॉपलेट है, ठीक है, इस पे कोई एंजाइम एक्ट करना चाहता है, लेकिन इस एंजाइम का साइज इस ड्रॉपलेट से काफ़ी ज़्यादा छोटा है, तो ये एंजाइम इस पे प्रॉपर काम नहीं कर पाएगा। अगर ये ड्रॉपलेट बहुत छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाए और एंजाइम के साइज के बराबर आ जाए तो एंजाइम इनको ब्रेक कर सकता है फर्दर फैटी एसिड के अंदर। तो बाइल जूस का क्या रोल रहता है? बाइल जूस जो बड़ी ड्रॉपलेट है फैट की, उनको स्मॉल ड्रॉपलेट्स ऑफ फैट्स के अंदर कन्वर्ट करता है। तो ये था हमारे लीवर से। लीवर हमारी बॉडी की लार्जेस्ट ग्लैंड्स है।
फिर हम बात करेंगे पैनक्रियाज के बारे में। पैनक्रियाज का नेचर ड्यूअल नेचर है। पैनक्रियाज एंडोक्राइन का भी काम करती है और एक्सोक्राइन का भी काम करती है। एंडोक्राइन का मतलब है कि ये एंजाइम भी छोड़ती है और हार्मोन भी छोड़ती है। जैसे हमने पढ़ा है कि पैनक्रियाज इंसुलिन और ग्लूकागन हार्मोन भी रिलीज करती है, इसी के साथ पैनक्रियाज जो है एक्सोक्राइन का भी काम करती है, तो ये यहाँ पर एंजाइम भी रिलीज करती है। तो पैनक्रियाज जो है पैनक्रिएटिक जूस रिलीज करती है। इस जूस के अंदर three main important enzyme release होते हैं जो डाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। First enzyme is trypsin, second enzyme है amylase, trypsin, lipase and amylase. ये मेन, इन्हें त्रिमूर्ति एंजाइम भी बोलते हैं। मेन थ्री एंजाइम रिलीज करती है पैनक्रियाज। फिर आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है, जैसे मैंने बताया था आपको, ये जो एंजाइम है ये एक्टिव फॉर्म में नहीं रहता, तो इसकी इनएक्टिव फॉर्म को लिखते हैं ट्रिप्सिनोजिन। और हमने बात की थी कि जो ट्रिप्सिनोजिन है वो एच सी एल से भी बचाने का काम करती है लास्ट वीडियो में, क्योंकि जो स्टमक से जो एच सी एल आता है तो ये पैनक्रियाज का जो ट्रिप्सिनोजिन है इस एच सी एल से बचाने का काम भी करता है। फिर जो ट्रिप्सिनोजिन मैंने लिखा है तो इसका मतलब अभी ये जो एंजाइम है ये इनएक्टिव है, अभी ये एंजाइम क्या है, इनएक्टिव फॉर्म में है। तो ये एक्टिव कहाँ से होगा, ये एक्टिव होगा जो आगे स्मॉल इंटेस्टाइन रहेगी। स्मॉल इंटेस्टाइन एक एंजाइम रिलीज करती है जिसका नाम है इंटेरोकाइनेज। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्मॉल इंटेस्टाइन एक एंजाइम रिलीज करती है इंटेरोकाइनेज, और वो इंटेरोकाइनेज इस ट्रिप्सिनोजिन को एक्टिव ट्रिप्सिन के अंदर कन्वर्ट करता है। तो क्वेश्चन आता है कि इंटेरोकाइनेज कहाँ से रिलीज होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन से, और इंटेरोकाइनेज का काम क्या है, इंटेरोकाइनेज का काम यहाँ पे है ट्रिप्सिनोजिन को एक्टिव करना। फिर जो एक्टिव ट्रिप्सिन होता है ये प्रोटीन का डाइजेशन करता है, लाइपेज जो है लिपिड या फैट का डाइजेशन करता है, और अमाइलेज जो है वो डाइजेशन करता है कार्बोहाइड्रेट्स का। इसे आप नोट कर लीजिए। इसमें से ना दो क्वेश्चन आते हैं।